असलाम आलेकुम आज कर करनाटका में और और कई स्टेटों में हिजाब गुर्खे के बारे में है ना बहुत सी बाते चल रही हैं सब में पहले मैं हमारे करनाटक के चीफ मिनिस्टर का भयान आपको सुनाता हूँ करनाटका चीफ मिनिस्टर भूम है उसके बात में मैसूर एप्राइट कॉलेज इन करनाटका मैसूर कैंसल इस यूनिफर्म रूल तो अलाव स्टूड़न्ट तो अटेंड क्लास विद हिजाब मैसूर के कॉलेज में भी है ना यूनिफर्म का रूल हटा दिये हैं वहाँ पे हिजाब हमारे लड़का पूर्खे में आ सकते हैं और एक बाद है जिसुन के कोर्टी से हिसाब निया है। जिसकूल में भी भी घुए बहुत सारी है लड़किया आते थि घुरूखे में, सइट में आने के बाद में कमपॉंड के अंदर बुरुका निकाल कर अपने बैंग में रखने, सीजा चले जाते थे फिर क्लास में है ना फिर स्कूल खतम होने के बाद फिर बाहर आकर पुर्खा पिर के अपने घरों को जाते थे वही रूल पास हुआ और एक बात है मैं करना तक के सबी मेरे भायों से बोलना चाहता हूं जितने भी डिग्री कॉलेज, यूसी कॉलेज, स् स्कूल होना, एक भी कॉलेज होना जितने कॉलेज चल रहे हैं, डिग्री के कॉलेज, तूसी स्कूल, यह कोई कंडिशन पर नहीं चल रहे हैं, उसके बाद में पर्मिशन कापी निकालने के बाद में आपके पास अच्छे-च्छे और एडुकेट है, लालो हाई कोड में प सताय हैं बच्चों को, प्राइविट टिवीशन लेना नहीं है, उनका भी तीछा पड़ो, और एक बाद, एक जोला छाथ मीडिया वाला मुस्खान खान के बारे में बोलता है, कि मुस्खान खान बीजेपी की एजेंट है, हमारी मंडिया की है, हमारी बच्ची है, हम सब की सारे करनाटक, सारे हिंदुस्तान की बेट, उसको बोलता है उस लड़की को, कि बीजे की एजेंट है, अबे सुगर के बच्चे, क्यों जूड बोलते रहे, सच बोलो रहे हराम हो, और जिन लोगों को, हमारे अल्ला के नाम से नफरत है, हमारे जो लोग दरगाओं से नफर अना हाथ जोड़के अना ठीक मांगते हैं अपने अपने लिए, फिर हमी से नफरत करते हैं, और आएंगे तो हाथ, पैर, मुध, हिजाब में आना हमारे जरगाओं को, और एक बात, आज सारी दुनिया में मुष्कान खान का नाम है, किसकी वज़े से, शोशल मीडिया की व अलुमात नहीं हुए, समझे, और जो जो लोग बच्चों को सता रहे हैं, उर्खे के बारे में, हिजाब के बारे में, जो पेलने के नहीं आना होते, उर्खे लिए गवर्णने आडर है, या फैर करो, समझे, और जो जो लोग जितना भी अभी तक सता है हैं, पुरे